डोसे के लिए बनाते हैं एक स्पेशल चटनी। तो एक कढ़ाई में मैंने 3 से 4 चम्मच तेल गरम कर लिया है। उसमें उड़द धुली दाल, चने की दाल एक एक चम्मच डाल के अच्छे से भून लिया है। उसमें डालेंगे हम खड़ी लाल मिर्ची यानी साबुत लाल मिर्ची, तो 5-6 से 6 डाली है। एक बड़ा प्याज डाला है रफली चॉप, कड़ी पत्ता डाला है और 8 से 10 जो है लहसुन की कलियां डाली हैं, एक बड़ा टमाटर डाला है। अब हम इसको अच्छे से सॉफ्ट होने तक भून लेंगे। तो जैसे ये भून जाएगा इसको हम मिक्सी के जार में निकाल लेंगे और थोड़ा ठंडा होने के बाद हम इसमें एक इमली का टुकड़ा डालेंगे और नमक डालकर थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसका एक फ़ाइन पेस्ट बना लेंगे। फ़ाइन पेस्ट मतलब थोड़ा सा दरदरा रहना चाहिए पर अच्छे से पिस जाना चाहिए। तो ये कुछ इस तरीके से लगेगा। तो हमने बना लिया। अब हम इसको लगाते हैं तड़का। तो एक तड़का पैन में मैंने डाला है 1 चम्मच रिफाइंड ऑयल और साथ में डाली है उड़द धुली दाल आधा चम्मच, सरसों के दाने, हींग और गैस बंद करके डाल दिया कड़ी पत्ता और इसको हम डाल देंगे इस चटनी के ऊपर। तो थोड़ा सा तेल ज़्यादा ही रखिएगा क्योंकि इससे सेल्फ लाइफ बढ़ जाती है अगर आप इसको बनाकर भी रखना चाहते हैं। तो इस चटनी को आप किसी भी तरह के डोसे के साथ, चीले के साथ इंजॉय करें और अगर आप सैंडविच वगैरह भी बना रहे हैं तो उसके साथ भी आप इंजॉय कर सकते हैं। murmura dosa बनाने के लिए हम सबसे पहले लेंगे 1.5 कटोरी murmura. तो जो murmura है इसको puffed rice भी बोलते हैं। आप अपनी भाषा में क्या बोलते हैं मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। इसको 15 से 20 मिनट अच्छे से पानी में डिप करके रखेंगे और थोड़ा सा दबा देंगे क्योंकि हल्का होता है, ऊपर ऊपर की तरफ हो जाता है। तो अभी मैंने ले ली है अब एक कटोरी सूजी। तो सूजी आप मोटी या बारीक कोई भी ले लीजिए और इसमें इतना ही पानी डालिए कि बस ये डिप हो जाए, बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालना। और दोनों चीज़ों को, मुरमुरे और सूजी को हम 15 मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए छोड़ देंगे ताकि अच्छे से सॉफ्ट हो जाए और फूल जाए। तो जैसे ही ये देखिए दोनों को मैंने रेस्ट करने के लिए रख दिया है। 15 मिनट के बाद देखा मुरमुरे को उठा के तो देखिए मुरमुरा इस तरीके से मैश हो रहा है, तो मतलब मुरमुरा हमारा अच्छे से सॉफ्ट हो गया है। अब हम पानी में से निकाल कर इसको मिक्सी के जार में डाल देंगे। तो ये मुरमुरे के जो रेसिपी है ना बहुत ही टेस्टी है। तो चलिए ये देखिए कितना गंदा पानी भी निकला है, इससे मुरमुरे भी साफ़ हो गए, सॉफ्ट भी हो गए। अब ये जो सूजी है हमारी वो भी अच्छे से फूल गई है, इसको भी हम उस मुरमुरे में मिक्स कर देते हैं, यानी कि मिक्सी के जार में डाल देते हैं। तो सारी की सारी सूजी मैंने मिक्सी के जार में डाल दी है। और अब मैंने लिया है एक कटोरी दही। तो दही एक दिन पुराना होगा तो भी चलेगा, पर बहुत खट्टा नहीं चाहिए। तो एक कटोरी जितनी मैंने सूजी ली थी उतना ही मैंने दही लिया है। थोड़ा सा नमक डाला था और दही वाली कटोरी में ही 3 से 4 चम्मच पानी डालकर इसको अच्छे से मैंने मिक्सी में पीस लिया, कम से कम 3 से 4 मिनट। बिल्कुल भी इसमें लम्स नहीं रहने चाहिए, मोटा मोटापन नहीं रहना चाहिए, पर अभी लग रहा है तो मैं इसको दोबारा से थोड़ा सा मिक्सी में 1 से 2 मिनट के लिए इसको घुमाऊंगी। तो दोबारा से मैंने इसको मिक्सी में मिक्स कर लिया।
तो मिक्स करने के बाद अब देखिए, अब मेरे जो ये पेस्ट है यानी कि डो है बहुत अच्छा सा तैयार हो गया है इसका। तो इतना ही फ्लोइंग वाला चाहिए। इसको हम एक बाउल में डाल लेते हैं और देखिए इससे ज़्यादा पतला मत करिएगा। तो अभी हम क्या करेंगे, इसको रेस्ट करने के लिए 15 मिनट के लिए छोड़ देंगे। 15 मिनट के बाद ये देखिए अच्छे से ये जैसे फर्मेट हो जाता है इस तरीके से हो गया। अब हम इसको अच्छे से 5 से 7 मिनट विस्कर के साथ अच्छे से विस्क करेंगे ताकि ये अच्छे से इसमें जैसे खमीर उठती है उस तरीके से हो जाना चाहिए। तो अभी मैंने क्या किया है, अब एक नॉन स्टिक तवा रखा है। तो ये डोसे का बड़ा तवा है मेरे पास, इसको रखा है गरम करने के लिए। और एक दूसरा बाउल लिया है जिसमें 3 से 4 कड़छी मैं बैटर निकाल लूँगी और इसमें डाला है मैंने फ्रूट सॉल्ट यानी कि जो इनो है, उसके ऊपर 1 चम्मच पानी डालकर इसको 2 से 3 मिनट के लिए अच्छे से विस्क कर लेंगे। तो अच्छे से मिला लेंगे इसको। और अब इसके ऊपर मैं थोड़ा सा तेल डालूंगी तवे पर। तेल डालने के बाद इसको मैं गीले कपड़े के साथ थोड़ा सा पोंछ दूंगी और फिर इसके बाद मैं क्या करूंगी, इसके ऊपर थोड़ा सा पानी के छींटे लगाऊंगी। पानी के छींटे डालने के बाद अब फिर से मैं इसको अच्छे से पोंछ लूँगी। इससे क्या होता है, हमारा जो dosa है ना चिपकता नहीं है। और वैसे तो नॉन स्टिक है पर चिपकता नहीं है। अब मैं इसमें 1 से 1.5 कड़छी बैटर डालूंगी और इसको अच्छे से फैलाऊंगी पूरे तवे पर। अच्छे से फैलाएंगे और पूरे तवे पर अच्छे से फैल जाएगा, अच्छा पतला सा इसका हो जाएगा। जब आप इस तरीके से इसको घुमाएंगे तो ये बिल्कुल भी नहीं कड़छी के साथ चिपकेगा या ऊपर आएगा, क्योंकि इसको आपने लगातार हिलाना है, कड़छी को उठाना नहीं है। तो अब हम क्या करेंगे, इसके ऊपर थोड़ा सा मक्खन या रिफाइंड ऑयल डालेंगे और इसको पकने देंगे। इसको लो टू मीडियम पर पकने देंगे ताकि अच्छे से क्रिस्पी हो जाए। तो इसको लो टू मीडियम पर पकते हुए ये देखिए मैंने तेल लगाया है, अच्छे से इसको फैला लेंगे और फैलाने के बाद इसको इस तरीके से, ये देखिए मैंने तवे को उठाकर थोड़ा सा घुमाते हुए, ताकि तवा बड़ा है गैस छोटी है, ताकि ये जो सेक है ना चारों तरफ लगना चाहिए डोसे के और dosa अच्छे से क्रिस्पी होना चाहिए। जब इस तरीके से गोल्डन ब्राउन होने लग जाएगा तो आपने कितना क्रिस्पी करना है कितना नहीं करना वो आप पे डिपेंड करता है। तो आप इस तरीके से ये देखिए अच्छे से क्रिस्पी हो गया है। अब मैं इसको इस तरीके से उठाकर और इसको घुमा दूंगी, गोल गोल करूंगी। चाहे आप इसको लपेट कर इसको तिकोना कर लीजिए, जैसी शेप आपने देनी है डोसे को आप दीजिए। तो मैंने एक डोसे को और रखा है ऊपर, तो ये देखिए ये भी हमारा जो dosa है अच्छे से क्रिस्प होने लग गया है। तो इस तरीके से ये भी dosa पक गया और इसको मैं इस तरीके से फोल्ड कर रही हूँ और फोल्ड कर कर प्लेट में निकाल रही हूँ। और हमारा dosa और ये जो डोसे वाली चटनी है ना बनकर रेडी है, बहुत यमी है। कैसी लगी मुरमुरे का dosa मुझको कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए।